जय श्री राधाकृष्ण भगवान जी की, जय श्री लक्ष्मी नारायण भगवान जी की, जय कार्तिक मास की। मंदिर श्री बंसी वाले महात्मा यूट्यूब चैनल की ओर से हम आप सभी भक्तों का हार्दिक अभिनंदन करते हैं। कार्तिक मास 2021 चल रहा है और इस कार्तिक मास में भगवान श्री राधा कृष्ण जी की और भगवान श्री लक्ष्मी नारायण जी की कृपा को प्राप्त करने के लिए भगवान की अधिकाधिक भक्ति करनी चाहिए। कार्तिक मास में जो सच्ची श्रद्धा भावना से भगवान की भक्ति करते हैं, उन भक्तों के घर में महालक्ष्मी माता का सदा के लिए वास हो जाता है। तो आज हम आपको कार्तिक मास के उपलक्ष्य में महालक्ष्मी माता की एक बड़ी सुंदर कथा सुनाने जा रहे हैं कि किस प्रकार महालक्ष्मी माता जी का अवतार इस धरती पर हुआ था और किस तरह भगवान श्री हरि विष्णु जी के साथ उनका विवाह हुआ था। ये सारी कथा आज हम आपको सुनाने जा रहे हैं। वैसे तो महालक्ष्मी माता की इस कथा को कभी भी सुना जाए, माँ लक्ष्मी अपने भक्तों पर कृपा करती हैं, लेकिन कार्तिक मास तो विशेष रूप से श्री हरि विष्णु भगवान जी को प्रिय है और महालक्ष्मी माता को भी कार्तिक मास अति प्रिय है। भगवान श्री राधा कृष्ण जी को भी कार्तिक का ये मास अति प्रिय है और इस कार्तिक मास में जो महालक्ष्मी माता की इस कथा को सुनता है, उनके जीवन में कभी भी धन की कमी नहीं होती। उनकी सभी मनोकामनाएं महालक्ष्मी माता की कृपा से पूरी हो जाती हैं। भगवान अपने ऐसे भक्तों की सदा रक्षा करते हैं जो कार्तिक मास में महालक्ष्मी माता की इस कथा को सुनते हैं या पढ़ते हैं। ये कथा हमारे हिंदू धर्म के कई ग्रंथों में दी गई है। तो बात उस समय की है जब श्री नारायण भगवान जी की आज्ञा से सब देवता और असुर मिलकर समुद्र मंथन का कार्य आरंभ कर चुके थे। सबके मन में एक ही इच्छा थी कि अमृत हमें जल्दी से जल्दी प्राप्त हो, लेकिन पहले विष निकला। समुद्र मंथन में से पहले विष की प्राप्ति हुई। उस हलाहल विष का पान भगवान शिव शंकर भोलेनाथ जी ने किया था। उसके पश्चात समुद्र मंथन में से कामधेनु गौ निकली, उच्चेश्वर नामक परम सुंदर घोड़ा निकला। उसके पश्चात ऐरावत हाथी निकला, कौस्तुभ मणि निकली और उसके पश्चात रंभा नाम की अप्सरा निकली। इसके पश्चात शरद पूर्णिमा का वो दिन था कि जिस दिन समुद्र मंथन में से महालक्ष्मी माता की उत्पत्ति हुई है। महालक्ष्मी माँ अपने दाएं हाथ में कमल और बाएं हाथ में माला लिए हुए सुंदर वस्त्राभूषणों से अलंकृत थी। उनके स्वरूप को देखकर भगवान श्री नारायण जी के अतिरिक्त सभी देवता तथा दैत्य आसक्त हो गए और समुद्र को मंथना छोड़कर उनके चारों ओर घिर आए तथा सभी लोग उन्हें प्राप्त करने की इच्छा करने लगे हैं। उस समय महालक्ष्मी माता ने सबको देखा कि सब आज मोहित हुए पड़े हैं। महालक्ष्मी माँ उस समय कहने लगी हैं कि मुझे कोई भी बलपूर्वक अपने पास नहीं रख सकता। जिस पुरुष में प्रशंसनीय संपूर्ण गुण होंगे मैं उसी के पास रहूंगी। मेरे लिए देवता और दैत्य दोनों ही एक समान हैं। तुम सब देवता, असुर, ऋषि, तपस्वी, ब्राह्मण और गंधर्व आदि अपनी अलग अलग पंक्तियों में बैठ जाओ, मैं जिसे चाहूंगी उसे स्वयं वरमाला डालकर वरण कर लूंगी। यह सुनकर सब लोग अपनी पंक्ति बनाकर बैठ गए। उस समय महालक्ष्मी माता जी ने सबसे पहले असुरों की तरफ देखकर कहा कि इनका राज्य सदा स्थिर नहीं रहता है। ये लोग महाघमंडी तथा पापी होते हैं। ये सारा जीवन पाप कर्म करते रहते हैं, अतः मैं इनके पास नहीं रहूंगी। फिर तपस्वी और ऋषियों की तरफ देखकर वह कहने लगी हैं, ये अति क्रोधी होते हैं, थोड़ा सा अपराध हो जाने पर भी शाप दे देते हैं, अतः मैं इन्हें स्वीकार नहीं करूंगी। फिर ज्ञानियों की तरफ देखकर महालक्ष्मी माँ आज कहने लगी हैं, ये लोग नियम और आचार से न रहकर अपना मनमाना कार्य करते हैं, अतः मुझे ये भी पसंद नहीं है। फिर देवताओं की ओर देखकर महालक्ष्मी माँ आज कहने लगी हैं, ये देवता लोग दुर्बल हैं, इन पर विपत्ति पड़ती है तब ये लोग नारायण जी भगवान की शरण में जाकर उनसे सहायता मांगते हैं, अतः इन्हें स्वीकार करना भी ठीक नहीं है। इसके पश्चात जिस समय महालक्ष्मी माँ इस तरह कह रही थी, उस समय पृथ्वी ने एक अत्यंत सुंदर रत्न जटित सिंहासन लाकर उस पर महालक्ष्मी माँ को बैठाया है। तदुपरांत गंगा, यमुना, नर्मदा आदि सभी नदियां स्त्री का रूप धारण करके स्वर्ण कलशों में अपना जल भरकर वहां पर ले आई। कामधेनु गौ माता ने अपना दूध, दही, गोबर, गोमूत्र तथा घृत मिलाकर पंचगव्य और तीर्थों के जल से महालक्ष्मी माँ को स्नान करवाया और उन्हें उत्तमा उत्तम वस्त्राभूषणों से अलंकृत करके उनका सुंदर श्रृंगार किया है। इतना हो चुकने के बाद महालक्ष्मी माँ जी ने ब्रह्मा जी की तरफ देखकर कहा कि ये वृद्ध हैं, इन्हें कैसे स्वीकार करूं। तत्पश्चात लोमश आदि ऋषियों की ओर देखकर महालक्ष्मी माँ आज कहने लगी हैं, इन लोगों की आयु इतनी बड़ी है कि कितने ही ब्रह्मा इनके सामने पैदा होते और मृत्यु को प्राप्त हो जाते हैं। दीर्घायु होने के कारण न तो ये अशुभ कर्म करने से डरते हैं और न इन्हें अपनी मृत्यु का डर ही सताता है। इसलिए मृत्यु के डर से कुकर्म न करने का डर इन्हें नहीं है, ये भी मेरे योग्य नहीं है। इस प्रकार सब गुण दोषों का विवेचन करके महालक्ष्मी माँ जी भगवान श्री नारायण जी के सम्मुख जा पहुंची तथा उनके रूप तेज सब गुणों से परिपूर्ण हैं। यद्यपि इनमें एक दोष भी है कि इन्हें न तो किसी संसारी वस्तु की इच्छा ही होती है और न ही ये किसी से मोह ही रखते हैं। ये किसी से मोह नहीं रखते, इन्हें किसी चीज की आवश्यकता नहीं रहती। जो उद्धव भक्त जीवन भर इनकी सेवा करता रहा। उसे उन्होंने यह आज्ञा दी कि तुम बद्रिकाश्रम में जाकर तपस्या करो, तब तुम्हें मुक्ति मिलेगी। लेकिन इसके विपरीत जब श्री नारायण स्वरूप भगवान श्री कृष्ण जी के चरणों में जिस व्याध ने इनके पैर में बाण मारा था, उसी समय विमान पर बैठाकर उसको वैकुंठ लोक को भेज दिया। परंतु इन सब दोषों के होते हुए भी इनसे अधिक उत्तम पुरुष तीनों लोकों में दूसरा कोई नहीं है। इसलिए मैं इन्हीं श्री हरि भगवान विष्णु जी के चरण कमलों की सेवा करके अपना जीवन धन्य करूंगी। इस तरह कहते हुए आज महालक्ष्मी माँ ने अपने हाथों की माला श्री नारायण भगवान जी के गले में डाल दी है। उस समय श्री नारायण जी ने लक्ष्मी माँ जी से कहा है, हे लक्ष्मी, तू आठों याम मेरे हृदय में निवास करोगी। यह देखकर समस्त देवता और दैत्य भी बहुत आनंदित होकर प्रफुल्लित हो उठे हैं। सबने आज बड़ा उत्सव मनाया है। सभी मिलकर श्री लक्ष्मी नारायण भगवान जी की बारंबार जय जयकार करने लगे हैं। आप सब भी मिलकर बोलिए, बोल श्री लक्ष्मी नारायण भगवान की जय, बोल श्री लक्ष्मी नारायण भगवान की जय। आज श्री लक्ष्मी नारायण भगवान जी के सुंदर दर्शन करके सभी देवी देवता प्रसन्न हैं, सब असुर भी प्रसन्न हैं, सब ऋषि मुनि प्रसन्न हैं। उस समय समुद्र ने ब्राह्मण का रूप धारण करके वेद की विधि के अनुसार लक्ष्मी जी का विवाह श्री नारायण जी भगवान के साथ कर दिया। उस समय महालक्ष्मी माँ को विश्वकर्मा ने सुंदर आभूषण भेंट में दिए हैं, पृथ्वी ने मुक्ति मणियों की माला दी और नागों ने कुंडल भेंट में दिए हैं। इस परम सुंदर अवसर पर ब्रह्मा जी और भगवान शिव जी ने आनंदित होकर श्री लक्ष्मी नारायण जी भगवान के ऊपर सुंदर फूलों की वर्षा की है। महालक्ष्मी माँ तो सदा से ही भगवान की सेवा में रहती हैं, वो किसी और को प्राप्त हो ही नहीं सकती। आज सभी देवी देवता आनंद में मग्न हो रहे हैं, सभी सुंदर संकीर्तन करने लगे हैं। सबके मन में भगवान के लिए प्रेम का नया संचार हुआ है। सबके मन में श्री लक्ष्मी नारायण भगवान जी के प्रति भक्ति की वृद्धि हुई है। सारी त्रिलोकी में आज सभी प्रसन्न हैं, सभी आनंद का उत्सव मना रहे हैं। तो इस प्रकार महालक्ष्मी माँ जी की इस सुंदर कथा को आपने सुना। लक्ष्मी माँ की उत्पत्ति की कथा और भगवान श्री नारायण जी के साथ महालक्ष्मी के विवाह की इस कथा को आपने सुना। कार्तिक मास में इस कथा को सुनने का सुंदर अवसर मिल जाए तो समझ लेना कि श्री लक्ष्मी नारायण भगवान जी की अनंत कृपा हुई है। भगवान की कृपा के बिना कार्तिक मास में भगवान की कथा कोई सुन नहीं सकता, भगवान के मंगलमय नामों का कोई जाप कर नहीं सकता।
आप इस कथा को सुन रहे हैं तो इसका मतलब कि भगवान की आपके ऊपर बड़ी कृपा है और इस कथा को सुनने का बड़ा सुंदर फल यह है कि जो इस कथा को सच्ची श्रद्धा भावना से कार्तिक मास में सुनते हैं, चाहे आप पूरे कार्तिक मास में सुने, चाहे आप एक बार सुने, भगवान की कृपा तो आपको मिलेगी ही मिलेगी। घर में आपके महालक्ष्मी माँ का सदा के लिए वास हो जाएगा, कोई कमी आपके घर में नहीं रहेगी। इस कथा को सुनने मात्र से मनुष्य की सभी मनोकामनाएं पूरी हो जाती हैं, सभी दुखों का नाश होता है, पहले के सभी पापों का नाश हो जाता है। इस कथा को सुनने का इतना सुंदर फल है कि मनुष्य का मन भगवान के चरण कमलों में लीन हो जाता है और इस मनुष्य जीवन के अंत में उसको मोक्ष की भी प्राप्ति हो जाती है। हर मनुष्य जीवन में सुखी होना चाहता है, धन की प्राप्ति चाहता है और धन की देवी महालक्ष्मी माता ही हैं। और महालक्ष्मी माँ की ये सुंदर कथा है और कार्तिक मास में ये कथा सुन ली तो समझ लेना कि भगवान की अनंत कृपा हुई है। तो मंदिर श्री बंसी वाले महात्मा यूट्यूब चैनल की ओर से आज की इस कथा को सुनने के लिए आप सबका हार्दिक धन्यवाद। भगवान श्री राधा कृष्ण जी की, भगवान श्री लक्ष्मी नारायण जी की कार्तिक मास महात्म्य की अनंत कृपा सदा आप सब पर, आपके परिवार पर बनी रहे।